Ahmednagar ka kila. Jawaharlal Nehru स्वतंत्रता आंदोलन के समय कुल नौ बार जेल गए थे। वे अहमदनगर के किले में बीस महीने से भी अधिक समय तक बंदी रहे थे, यानी उन्हें जेल में बंद करके रखा गया था। अहमदनगर के किले में रहते हुए नेहरू जी ने बागबानी का कार्य आरंभ किया। बागबानी किसे कहते हैं? जब पेड़ पौधे उन्होंने उगाना शुरू कर दिया वहां पर उन्होंने तपती धूप में भी कड़ी मेहनत करके फूलों की क्यारियां बनाई थी। उन्होंने पथरीली धरती को खोद खोद कर उपजाऊ बना दिया था। अहमदनगर के किले के साथ एक सुप्रसिद्ध ऐतिहासिक घटना जुड़ी हुई है। इस किले के साथ चांद बीबी की बहादुरी और उसकी मृत्यु की घटना जुड़ी हुई है। चांद बीबी ने स्वयं तलवार उठाकर अकबर की शाही सेना का मुकाबला किया था और इस किले की सुरक्षा की थी, किंतु अंत में चांद बीबी की हत्या उसके अपने ही एक व्यक्ति ने कर दी थी। यहाँ पर लेखक को क्यारियों के साथ खुदाई करते हुए जमीन की सतह के बहुत नीचे दबे हुए प्राचीन दीवारों के हिस्से मिले। उन्हें कुछ गुंबदों तथा इमारतों के ऊपरी हिस्से भी दिखाई दिए और अधिक खुदाई करना चाहते थे, किंतु उनके पास अच्छे औजार नहीं थे। साथ ही जेल के अधिकारियों ने उन्हें इस कार्य की अनुमति भी नहीं दी थी और यही कारण रहा कि नेहरू जी को कार्य रोकना पड़ा था। नेहरू जी ने अपना समय कभी भी व्यर्थ नहीं गंवाया। जब उन्हें जेल के अधिकारियों ने खुदाई के कार्य की अनुमति नहीं दी तो उन्होंने कुदाल छोड़ करके कलम उठा ली और लिखने का कार्य शुरू कर दिया। उन्होंने जो कुछ अनुभव किया था वे उसे शब्दों में उतार देना चाहते थे। अतीत के दबाव से यहाँ पर तात्पर्य यह है बीता हुआ समय। अतीत का दबाव का अभिप्राय क्या है? बीता हुआ समय अपनी परंपराओं, सभ्यता और संस्कृति का अपने ऊपर प्रभाव, इसे हम अपनी विरासत भी कहते हैं। यानी कि जो हमें अपने पूर्वजों से सभ्यता और संस्कृति मिली है वह क्या है? हमारी विरासत है और इसे प्राप्त करने में हमें हजारों वर्ष का लंबा समय लगा है।
लेखक भारतवर्ष के अतीत के विषय में लिखना चाहता है। अतीत यानी बीता हुआ समय, जिससे हमारा वर्तमान अच्छा हो सके, सही हो सके। लेखक का दृढ़ विश्वास है कि हमारी विरासत में कोई खास बात है। हमारी जो पुरानी चीज़ें हैं, पुरानी संस्कृति, सभ्यता और परंपरा है, उसमें कुछ अच्छा है, कुछ खास है, कुछ अनोखा है और यह सब चीज़ें हमारे जीवन में समाई हुई हैं, जिससे हमारा वर्तमान बना है और भविष्य उज्जवल बनने की संभावना है। हमारा अतीत यानी बीता हुआ समय यदि अच्छा है तो हमारा वर्तमान भी अच्छा होगा, और अगर हमारा वर्तमान अच्छा है तो हमारा आने वाला समय भी अच्छा होगा। इसे कहा है भविष्य उज्जवल बनने की संभावना है।